Hey guys, Radhe Radhe, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। और आप ये लाल लाल टमाटर देख के तो समझ ही गए होंगे कि आज हम टमाटर की ही कोई रेसिपी शेयर कर रहे हैं। तो देखिए, इस समय बहुत अच्छे लाल लाल टमाटर, देसी जो खट्टा खट्टा टमाटर आता है वो बहुत ही बाज़ार में ज़्यादा मात्रा में आ रहा है और कोई ख़ास महंगा भी नहीं आ रहा। तो हम कोई भी समय चट मतलब चटनी, चाहे टमाटर की सब्ज़ी या कोई भी टमाटर की रेसिपी बनाए, बहुत ही इजी तरीके से बन जाएगी। और जो ये टमाटर होते हैं ना तो बहुत ही मतलब अलग ही टेस्ट होता है। तो देखिए, हम इसमें क्या करेंगे, हम इसको ए, किसी तरीके से आप लाल, आप एक बात याद रखिएगा कि आप टमाटर लाल ही लीजिएगा। तो आप जितना ज़्यादा लाल टमाटर लेंगे ना, उतनी ही ज़्यादा हमारी जो ये रेसिपी है अच्छी बनेगी। तो आप देख सकते हैं हमने पाँच से छः टमाटर मीडियम साइज़ के लिए हैं। और जिस तरीके से हम सब्ज़ी वगैरह कट करते हैं ना टमाटर सब्ज़ी में, तो उसी तरीके से छोटे छोटे पीसीज आप कट कर लीजिए। बहुत ही इजी रेसिपी है ये। और आप एक बार ये बनाएंगे ना तो बार बार आपका बनाने का मन कर करेगा मतलब। और ये जो सर्दी वाले टमाटर होते हैं ना इस सीज़न के, इनका कुछ टेस्ट बिल्कुल अलग ही होता है और गर्मी वाले टमाटरों में वो टेस्ट नहीं होता है। तो देख सकते हैं आप लोग, हमने इसके छोटे छोटे पीसेस कट लिए हैं। बहुत आपको छोटे पीसेस इसके नहीं करना है। तो आप पैन, कढ़ाई, भगोना कुछ भी ले सकते हैं। तो देखिए हमने कढ़ाई ली है, आप चाहें तो ये भगोना और पैन में भी बना सकते हैं। तो देख सकते हैं हमने गैस ऑन कर दिए और इसमें हम डाल रहे हैं सरसों का ऑयल। आप मतलब सब्जी हो या चटनी हो, कोई भी चीज़ हो ना, तो हम लोग सरसों का ऑयल यूज़ ज़्यादा ही करते हैं, तो उसका टेस्ट कुछ अलग ही होता है। अब देखिए हमें इसमें हाफ टी स्पून डालना है जीरा, ठीक। और इसमें हमें थोड़ी सी डालना है कलौंजी। मतलब आपको टीस्पून ही, हाफ टी स्पून ही हर चीज़ डालनी है, हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। और हमें आधा चम्मच ही डालना है सौंफ। तो जीरा हो गया, कलौंजी हो गई, सौंफ हो गई और हमें थोड़ी सी डालना है इसमें अजवाइन और सबसे कम मात्रा में डालना है मेथी दाना। और अब हमें इसे भूनना है। इसे मतलब पंच फोरम भी कहा जाता है। फोरम मतलब जैसे हम लोग दाल उसमें देते हैं ना वगैरह सब्जी वगैरह में, तो वो फोरम तरह के हमें इसमें मतलब बनाना है। तो देख सकते हैं। और एक हमने तेज़ पत्ता डाला है और हमें थोड़ी सी डालना एक चुटकी हींग। और आप एक बात याद रखिएगा कि आप जितना तीखा खाना चाहें उस तरीके से आप एक से दो मिर्च ही डालिएगा, ज़्यादा आप मिर्च नहीं डालिएगा। तो आप लोगों को तो पता ही है, हमने हमारे यहाँ बहुत ही कम मात्रा में मिर्ची खाई जाती है, तो हमने एक मिर्च के दो टुकड़ा करके डाल दिए हैं। और हमें इसको ज़्यादा मसाले को जलाना नहीं है, क्योंकि इसमें हमें सौंधी सौंधी सी खुशबू आए, वो हमें इसका टेक्सचर रखना है। तो अब हमने डाल दिए हैं जो हमने टमाटर कट करके रखे थे ना, वो हमने अब डाल दिए हैं इसमें टमाटर। और वाकई में आप एक बार ये मतलब ज़रूर रेसिपी बनाइएगा। और हमारे टमाटर जल्दी से गल जाएँ, उसके लिए हमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। आप इसमें नमक कम मात्रा में ही डालिएगा, ज़्यादा मात्रा में आप नमक डालेंगे ना तो इसमें बाद में नमक मतलब तीखा ती मतलब नमक ज़्यादा लगने लगेगा। ये हम बना रहे हैं tamatar ki khatti mithi chatni, तो चटनी में ज़्यादा नमक नहीं अच्छा लगता है ना। तो अब हमारे टमाटर नमक डाल दिया, गल जाएंगे। इन्हें हम थोड़ी देर के लिए दो से तीन मिनट के लिए इसको ढक देते हैं। तो देख सकते हैं हमने ढक दिया था और ढकने के बाद हमने ये टमाटर खोले हैं, मतलब खोला है। तो देख सकते हैं आप लोग कितने अच्छी तरीके से हमारे टमाटर गल चुके हैं, क्योंकि हमने नमक डाल दिया था ना, और नमक में बहुत ही जल्दी ये मतलब टमाटर गल जाते हैं। हम लोग सब्जी वगैरह भी बनाते हैं ना तो बहुत जल्दी टमाटर गल जाते हैं नमक की वजह से। तो आप देख सकते हैं हमारे टमाटर अच्छे से गल चुके हैं। अब हमें डालना है दो से तीन मिनट टमाटर गलाने के बाद अब हमें डालना है चीनी। चीनी हमने डाली है, हमारे 400 ग्राम टमाटर थे, उसमें हमने 50 ग्राम हमने डाली है चीनी। हमने ज़्यादा इसमें चीनी नहीं डाली है क्योंकि मतलब बहुत ज़्यादा फिर वो हो जाता है, हमें खट्टी मीठी बनानी है। तो हमने अब हमने इसमें डाला है आधा टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा आएगा, इसमें कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और ज़रा सी हमने चुटकी हींग डाली है। हींग हमने क्यों डाली है, सॉरी हल्दी। हल्दी हमने क्यों डाली है, क्योंकि हल्दी सब मतलब कोई भी चीज़ होती है ना तो हल्दी के बिना ऐसी नहीं बनाई जाती। तो हमारे यहाँ ये होता है ना कि शगुन मतलब अच्छा माना जाता है, इसलिए हमने ज़रा सी चुटकी में हल्दी डाली थी, चुटकी भर। अब हम इसे क्या करेंगे, फिर हम इसे बंद कर देंगे और हम गैस का फ्लेम कर दिया था तेज़, और इसे दो से तीन मिनट फिर हम पका पकाएंगे। मतलब हमारी पाँच से छः मिनट में ये इतनी जल्दी मतलब चटनी बन के तैयार होगी। और देख ही सकते हैं आप लोग, हमने थोड़ी सी इसमें किशमिश डाल दी है। किशमिश आपको पहले नहीं डालना है, क्योंकि अगर आप पहले डाल लेंगे ना तो ये किशमिश बहुत ही सॉफ्ट होती है, तो हमारी ये किशमिश फूल के हो जाएगी बड़ी बड़ी, तो अच्छी नहीं लगेगी। तो आप जब उतारने वाले हों तो 10 से 20 सेकंड पहले ही ये किशमिश डालिएगा। किशमिश डाली और ये हमने नारियल, जो सूखा नारियल होता है वो हमने कद्दूकस कर लिया था, एक से डेढ़ दो चम्मच, तो वो हमने बाद में डाल दिया। और बहुत ही टेस्टी, वाकई में इतनी अच्छी टेस्टी चटनी बनी थी कि हम आपको क्या बताएं। देख सकते हैं आप इसका टेक्सचर कितना अच्छा एकदम है, बहुत यमी यमी ये चटनी बनी थी। तो आप इस तरीके से चटनी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और हमने भी ये पहली ही बार बनाई थी। तो देख सकते हैं आप इसका टेक्सचर कितना मतलब बिल्कुल चटनी वाला है। आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं आठ से दस दिन, कोई इसको इसमें प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई दिक्कत नहीं होगी।
और इस समय मेरे ब्लॉग कंटिन्यू ही नहीं कंटिन्यू नहीं आ पा रहे हैं, उसका कुछ रीज़न है तो वो हम आपको नेक्स्ट ब्लॉग में बताएँगे। और आपको कैसा लगा मेरा ये खट्टी मीठी टमाटर की चटनी। अब इसे आप कचौड़ी के साथ, पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ, जिससे आपको पसंद हो आप खा सकते हैं। तो आप लोग ज़रूर बताइएगा और प्यार और सपोर्ट अपना ऐसे ही बनाए रखिए। फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। हर हर महादेव।